तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें बेसिकली क्या कहते हैं कि अब देखो यहाँ पर तुम देखोगे कि एक tunnel है, is dug along the chord of the earth at a perpendicular distance r by two from the centre. मतलब ये सेंटर से ये वाला जो डिस्टेंस है, दिस डिस्टेंस सेंटर, ये अर्थ का सेंटर है, सेंटर सी से ये जो कार्ड है ये distance that is r by two है। तो ये डिस्टेंस आर बाई टू है और इसको मैं जूम करके इस कार्ड को मैं यहाँ बना देता हूँ तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा फील आएगा। तो ये कार्ड को मैं यहाँ ड्रा कर देता हूँ, ये कार्ड है और ये अर्थ का सेंटर है। तो अर्थ का सेंटर बेसिकली ये है और यहाँ पर एक पार्टिकल रख दिए हम, ये जो पार्टिकल है ये वाला, ये पार्टिकल है यहाँ पर रख दिए। तो ये जो डिस्टेंस है इसको मैं स्मॉल आर मान लेता हूँ और ये जो है वो कैपिटल आर बाई टू ये खुद दे रखे हैं वर्टिकल डिस्टेंस ये वाला, ठीक है। R by two from the what will be the force on the assumed frictionless force on the particle by the wall on the particle mass में distance x from the centre of tunnel. तो टनल का सेंटर ये है भाई, टनल का सेंटर ये है सी डैश। तो टनल का सेंटर से जब पार्टिकल यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा कहीं पे, तो ये जो डिस्टेंस है टनल के सेंटर से ये, तो उस वक्त कितना फोर्स लगेगा, मतलब ये टनल कितना फोर्स लगाएगा, उसकी कैलकुलेशन हमें करनी है। अब देखो टनल का अगर फोर्स देखोगे तो टनल का तो सबसे पहले इस पार्टिकल पे फोर्स देखो, तो इस पार्टिकल पे जो ग्रेविटी लगेगी इस पॉइंट पर जी की वैल्यू मान लो जी डैश है, तो एम जी डैश ऐसे लगेगा। तो अगर ये एंगल, ये डिस्टेंस का एक्स है, तो ये डिस्टेंस एक्स है और ये वाली जो, आ, डिस्टेंस है बेसिकली, आ, इसको मैं वाई मान लेता हूँ, ठीक है। ये डिस्टेंस बेसिकली हमारा वाई है। तो अगर ये वाई है तो ये जो एंगल है वो थीटा है। तो कुछ ऐसा सिनेरियो बनेगा भाई, ऐसा सिनेरियो बनेगा कि अगर ये पार्टिकल यहाँ पे यहाँ पर है तो ये डिस्टेंस इन्होंने x दे दिया, ये मैंने y मान लिया और ये r बाई टू आ गया और ये एंगल थीटा मान लिए। तो जो फोर्स अर्थ लगाएगी मेरे भाई वो इधर की डायरेक्शन में ही लगाएगी, ये वाला जो फोर्स है दिस फोर्स, और इस फोर्स की वैल्यू होगी इस पॉइंट पे एम जी डैश। और इस फोर्स के अब दो कंपोनेंट हो जाएंगे, एक कंपोनेंट इधर के डायरेक्शन में जाएगा एक्स के इधर टनल के सेंटर की डायरेक्शन में, जिसकी वैल्यू होगी M g dash cos theta, और एक इसका परपेंडिकुलर आएगा इधर की डायरेक्शन में जो होगी M g dash sine theta, ठीक है। अब भाई M g dash sine M जो है ये जो ये जो एक्स एक्सिस में जो फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ, वो इसको एक्सेलरेट करा देगा, एक्सेलरेट करेगा। और बाद में एस एच एम पढ़ाऊंगा तो उसमें पता चलेगा कि ये एक्सेलरेशन एस एच एम है, तो ये M G dash cos theta ये तो इसको एक्सेलरेट करा देगा, लेकिन M G dash sine theta को ये जो M G, M G dash sine theta इसको कौन बैलेंस करेगा, तो इसको बेसिकली जो बैलेंस करेगा यहाँ पे वो वर्टिकल में नॉर्मल बैलेंस करेगा। तो ये अपना नॉर्मल सीधा आएगा भाई, तो ये अपना नॉर्मल ऐसे सीधा आएगा। तो नॉर्मल की वैल्यू ही ये पूछ रहे हैं, तो नॉर्मल की वैल्यू एन डैश की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी M G dash sine theta, बस यही सोल्यूशन है। अब जी डैश की वैल्यू डाल दो और साइन थीटा की वैल्यू डाल दो और ये प्रॉब्लम फिनिश हो जाएगा। तो चलो वैल्यू डाल देते हैं। तो और यहाँ से जी डैश की वैल्यू हम सबको पता है, मास एम सॉलिड स्फीयर की वजह से स्मॉल वाई डिस्टेंस पर जी डैश की वैल्यू क्या होती है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मतलब फील्ड, ठीक है, तो वो होती है G capital M mass of the solid sphere mass of the particle over R की क्यू और मल्टीप्लाइड बाई वाई ये, और साइन थीटा की वैल्यू यहाँ से निकालो, इस ट्रायंगल से साइन थीटा की वैल्यू निकालोगे तो आर बाई टू और हाइपोटेन्यूज वाई, तो वाई ने वाई को ख़त्म कर देगा, तो फाइनली जो हमें मिलेगा, और यहाँ से एक आर यहाँ से एक आर को ख़त्म कर देगा, तो ये आ जाएगा G capital M small M, और यहाँ से, अ, कैपिटल एम, ये स्मॉल एम नहीं आएगा ना, फील्ड में फील्ड लिख रहे हैं ना, तो फील्ड लिख रहे हैं तो बच्चों ये वाला जो स्मॉल एम है ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो यहाँ से ये वाला मल्टीप्लाई हो गया और यह आ जाएगा टू और आर का square. This is the value of normal, और यही फोर्स वर्टिकल में लग रहा है। हॉरिजेंटल में जो फोर्स लग रहा है उसको आप निकाल सकते हो, तो एक्स एक्सिस में जो फोर्स लग रहा है वो M G dash cos theta लग रहा है, तो एम जी डैश की वैल्यू वही जी एम और G M Y over, G M Y over R की पावर क्यू और cos theta B by H, मतलब X upon X upon, B by H X square plus R square by four under root. तो इसको जब सॉल्व कर लोगे तो this is basically the force along the X axis और this is basically the force along the Y axis, but जो इसका एक्सलेशन है, acceleration in Y axis zero होगा, but acceleration in X axis is not equal to zero. और बाद में आपको पढ़ाऊंगा कि ये एस एच एम होगा नाइन्थ यूनिट में। Thanks for watching this video.